हेलो बच्चों, स्वागत है आपका अपने चैनल TAIYARI JEET में। आज हम देखने वाले हैं अर्धवार्षिक मूल्यांकन सत्र 2023-24 के अर्धवार्षिक पेपर कक्षा छः के विषय विज्ञान हिंदी माध्यम के पेपर का। यहाँ पर आपका ये पेपर होने वाला है सेट ए। तो यहाँ पर हम सेट ए का हल देखने वाले हैं। तो आपको यहाँ पर क्या करना है, देखिए यहाँ पर आपको अपना नाम लिखना है, यहाँ पिताजी का नाम और यहाँ पर कक्षा जो आपकी छः है और यहाँ पर स्कूल का नाम लिखेंगे। इतना लिखने के बाद यदि आपको कोई डाउट है तो आप comment में जाकर comment कर सकते हैं। तो आइए इसमें कौन-कौन से क्वेश्चन दिए गए हैं। तो पहला हमारा यहाँ पर ये दिए गए हैं आपके यहाँ से क्वेश्चन आंसर, तो इनको देख लेते हैं। देखिए क्या लिखा है, पहले अच्छे से इनको देखेंगे हम। तो यहाँ पर लिखा है यहाँ से वर्कशीट पर कार्य प्रारंभ करें, ये हमारा खंड आ है। तो आपको यहाँ पर देखिए प्रश्न दिए गए हैं। तो पहला प्रश्न पढ़ लेते हैं हम। पहेली जानना चाहती है कि चींटी सीधे क्रम में किस संवेदन इंद्री के कारण चलती हैं। तो ऑप्शन लिखा है सूंघ कर, सुनकर, देखकर या महसूस कर। तो यहाँ पर सूंघ कर चलती हैं चींटियाँ, तो इसका सही हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। तो यहाँ पर आप ए लिखेंगे और सूंघ कर लिख लीजिएगा। सेकंड क्वेश्चन देखते हैं। तो ये रहा हमारा प्रश्न नंबर दूसरा। तो देखिए क्या लिखा है प्रश्न नंबर दो, तो इसको देख लेते हैं। प्रश्न नंबर दो है, जल ही हमारा जीवन है, अतः जल की बचत करने के लिए नहाते समय आप क्या उपयोग करेंगे। तो यहाँ पर बाथटब यानी बाथटब का, पाइप का, फव्वारे का या फिर बाल्टी एवं मग का। तो इसका सही हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, यानी बाल्टी में आप भरेंगे और मग से नहाएँगे। इसके बाद अगला क्वेश्चन लिखा है, देखिए क्या लिखा है। तो ये रहा क्वेश्चन नंबर हमारा अगला तीसरा, केंचुए को किसान का परम मित्र कहा जाता है क्योंकि वह पक्षियों का भोजन होते हैं, वह मिट्टी की उर्वरता को बढ़ा देते हैं यानी उपजाऊ बनाते हैं, वह छोटे कीड़ों को मिट्टी के अंदर दबा देते हैं, वह चुपचाप सोते रहते हैं। तो इसका सही हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, यानी मिट्टी की उर्वरता यानी उपजाऊ बनाते हैं। अगला क्वेश्चन है आपका चौथा, कौन से समूह का खाद्य पदार्थ अधिक समय तक संरक्षित रहेगा? रोटी एवं ब्रेड टोस्ट, आम अचार पना, उड़द मूंग पापड़ बड़ी या फिर पान पना छाछ शरबत। तो इसका सही हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। आप देखेंगे तो रोटी में यहाँ पर फफूंद लग जाती है। आप यहाँ पर देखेंगे जो पना होता है वो दो दिन में ख़राब हो जाता है या तीन दिन में। इसके बाद इसमें भी पना है, छाछ है, तो ये भी ख़राब हो जाएँगे। तो आप यहाँ पर देखेंगे जो बड़ी होती है, पापड़ होती हैं, जो दालें होती हैं वो ख़राब नहीं होती हैं कच्ची।
इसके बाद अगला है आपका, तो यहाँ पर देखेंगे इनको क्रम से लगाना है। तो आप यहाँ पर देख लीजिए ये चित्र दिए गए हैं, तो इनके हिसाब से आपको क्रम से लगाना है। तो इसका क्रम सही हो जाएगा, आप देखिए। तो पहले आपको क्या है ये दिया गया है इस प्रकार से देखिए, और यहाँ पर ये पहले हम यहाँ से लाएंगे गेहूं का, यहाँ पर पौधा होगा। पौधे पौधे के बाद आप क्या करेंगे, इसके अनाज निकालेंगे। अनाज के बाद इसे हम भंडारित करेंगे बोरी में। फिर इसके बाद हम इसकी रोटियां बनाएंगे, फिर इसके बाद थाली में परस देंगे। तो पहले नंबर पर हमारा आएगा ये दा वाला, यानी ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा, यानी दा फिर बा, इसके बाद आ और ई और सा। तो इसका सही आंसर हो जाएगा बा, यानी इनको क्रम से लगाना है। पहले हमारा पौधा होता है, उससे हमें बीज मिलते हैं, इनको हम बोरी में भरते हैं, पिसाने के बाद हम इसकी रोटियां बनाते हैं, फिर हम इसे परोसते हैं। इसके बाद अगला क्वेश्चन देखेंगे छठवां। तो ये रहा क्वेश्चन नंबर छः। तो क्या लिखा है, नीचे दिए गए थाली, यहाँ पर खाली गिलास में ओ आर एस का घोल बनाना है, आप किस समूह का उपयोग करेंगे? तो यहाँ पर पानी नमक का, पानी शहद का, पानी नमक शक्कर का या पानी नमक धनिया का। तो इसका सही हो जाएगा ओ आर एस में होता है पानी, नमक और शक्कर। सातवां क्वेश्चन है, ऐसा वाद्य यंत्र जिसमें श्वास यानी सांस का उपयोग होता है। ऐसा यंत्र बताइए जो बजता है सांस से यानी फूंकने से। तो बांसुरी, तबला, ढोलक, सितार। तो आपको पता है फूंकने से कौन सी चीज़ बजती है, हमारी बांसुरी। अगला है हमारा आठवां। तो देखिए इसको क्या लिखा है, तो इसमें लिखा है आज चंद्रमा ऐसा आधा है, ऐसा दिखाई दे रहा है, आज से पंद्रह दिन बाद पूर्णमासी के दिन चंद्रमा कैसा दिखाई देगा? तो पूर्णमासी के दिन चंद्रमा पूरा दिखाई देगा, यानी ऑप्शन नंबर डी। इसके बाद अगला क्वेश्चन है आपका, देखिए जी लिखा है, तो इसको अच्छे से देख लीजिए। दिया है गिरगिट में पाए जाने वाली दो विशेषताएं। तो देखिए गिरगिट अपने शरीर का रंग बदल सकता है, गिरगिट पेड़ों पर चढ़ सकता है। तो ये इसके आंसर हैं। इसके बाद दसवां प्रश्न दिया, खाद्य तेल किन किन बीजों से प्राप्त होता है, बीजों के नाम लिखिए। तो यहाँ पर लिखें खाद्य तेल हमें सरसों, मूंगफली, सूरजमुखी आदि के बीजों से प्राप्त होता है। तो अच्छे से इनको पढ़ते चलिएगा, एक बार में आपको याद हो जाएंगे। इसके बाद अगला क्वेश्चन लिखा हुआ है ये हमारा, तो देखिए क्या लिखा है इसमें, चाल किसे कहते हैं, उदाहरण सहित समझाइए। तो किसी वस्तु द्वारा एकांक समय में तय की गई दूरी उस वस्तु की चाल कहलाती है। उदाहरण, यदि कोई वस्तु एक घंटे में 20 किलोमीटर की दूरी तय करता है या करती है तो उसकी चाल 20 किलोमीटर प्रति घंटे होगी।
तो ये हमारा क्वेश्चन नंबर ग्यारह का आंसर था। इसके बाद हमारा बारहवां क्वेश्चन देखेंगे। अ, यहाँ पर लिखा अनवीनीकरण व नवीनीकरण ऊर्जा संसाधन स्रोतों के नाम लिखिए। तो अनवीनीकरण वो होते हैं जो एक बार समाप्त हो जाते हैं, उन्हें दोबारा प्राप्त नहीं किया जा सकता। तो यहाँ पर लिखेंगे अनवीनीकरण स्रोत जैसे पेट्रोल, डीजल डीजल, प्राकृतिक गैस आदि हैं। और नवीनीकरण में वे स्रोत आते हैं जो कभी ख़त्म नहीं होते, जैसे कि सौर ऊर्जा, यानी होती है तो अरबों सालों में होती है। तो सौर ऊर्जा या सूर्य से प्रकाश, और पवन ऊर्जा मतलब हवा। अगले प्रश्न पर चलते हैं। ये रहा हमारा प्रश्न नंबर तेरह है। तो इसमें क्या लिखा है देखिए, वनों से होने वाले कोई चार लाभ। तो वनों से हमें लकड़ियाँ प्राप्त होती हैं, पशुओं के लिए चारा प्राप्त होता है, वर्षा द्वारा जल की प्राप्ति होती है, उद्योगों को कच्चा माल प्राप्त होता है। तो ये आंसर हो जाएंगे हमारे तेरहवें के, अच्छे से याद कर लीजिए इनको। इसके बाद अगला क्वेश्चन है आपका, देखिए तो ये दिया गया क्वेश्चन, तो इसको अच्छे से पढ़ लीजिए। तो क्या लिखा है इसमें, यहाँ पर लिखा है वर्षा के बचत, बर, पानी की, पानी के बचत यानी संरक्षण संबंधी चार उपाय लिखिए एवं जल चक्रण का नामांकन चित्र बनाइए। तो ये चित्र है और पानी को किस प्रकार से बचाना है, तो यहाँ पर ये पॉइंट है चार। वर्षा का जल का संग्रहण करना चाहिए, जल के व्यर्थ प्रवाह को रोकना चाहिए, यानी फालतू में पानी को बहने से रोकना चाहिए। सब्जियां धोने के बाद बचे हुए पानी का उपयोग पौधों में करना चाहिए, जल को प्रदूषित होने से बचाना चाहिए। तो अच्छे से लिख लीजिए इनको। इसके बाद अगला क्वेश्चन आपका ये रहा, तो इसको भी देख लीजिए क्या लिखा है। प्लास्टिक तथा पॉलीथीन का भूमि की उर्वरता शक्ति यानी उपज, उपजाऊपन पर प्रभाव पड़ता है। यहाँ पर लिखा है वाहन कौन कौन से ईंधनों से चलते हैं, उदाहरण सहित लिखिए। तो देखिए, खेतों में पॉलीथीन के रहने से पौधों की जड़ें हैं ज़मीन के अंदर तक नहीं जा पाती, इसके कारण मिट्टी के कणों के अंदर हवा नहीं जा पाती। पॉलीथीन गलती नहीं है बल्कि अपना विषैला तत्व ज़मीन में छोड़ देती है, मिट्टी की उर्वरता शक्ति को समाप्त कर देती है। ठीक है, तो यहाँ पर ये आंसर है। इसके बाद अगला है, यहाँ पर क्या लिखा है, ये क्वेश्चन भी दिया है, वाहन कौन कौन से ईंधनों से चलते हैं। तो इसका लिख लीजिएगा पेट्रोल, क्या लिखेंगे पेट्रोल, अच्छे से लिख लीजिएगा पेट्रोल। और यहाँ पर इसके बाद पेट्रोल के बाद डीजल, डीजल, ठीक है, डीजल हो जाएगा, बस पेट्रोल, डीजल और गैस, तो इनसे चलते हैं। इसके बाद हमारा अगला क्वेश्चन है, तो इस वाले वीडियो में हम केवल सोलह ही क्वेश्चन देखेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर लिखा है संवेदी इंद्रियां किसे कहते हैं, गिद्ध, गिद्ध बाज चील की रेशम कीट किस संवेदी अंग के कारण अपने भोजन को देख पाते हैं, बताइए।
तो वे इंद्रियां या ग्रंथियां जिनका उपयोग किसी जीव में संवेदी जानकारी का पता लगाने के लिए और समझने के लिए किया जाता है, उन्हें हम क्या कहते हैं? संवेदी इंद्रियां। गिद्ध, बाज, चील आदि संवेदी अंग आँख है। ठीक है, इनका क्या है? आँख है। यदि वीडियो अच्छा लगता है तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। तो मिलते हैं अगले वीडियो में अगले पेपर के साथ।